आज हम बनाएंगे बिना Maida, बिना Butter, बिना ऑयल, बिना दही के Cupcakes और दो फ्लेवर्स में बनाने वाली हूँ मैं ये Cupcakes. तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। बहुत ही इंटरेस्टिंग है ये Cupcakes बनाना और बहुत ही इजी है बनाना, हर कोई इसको बहुत ही आसानी से बना सकता है। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। तो हम आज कुकर में बनाने वाले हैं Cupcakes. तो हमने यहाँ पे कुकर को सबसे पहले प्री हीट कर लिया है। प्री हीट करने के लिए कुकर लेने, उसके अंदर स्टैंड रख के और ऐसे कोई भी प्लेट रख दें, उसकी लिड है जो वो लगा दें और जो विसल होती है कुकर की उसको आप निकाल दें। और इस तरीके से आपको इसको लो फ्लेम पे 10 से 15 मिनट के लिए प्री हीट करना होगा। तो जब तक ये प्री हीट हो रहा है तब तक हम अपने Cupcakes बना लेते हैं। तो Cupcakes बनाने के लिए मैंने यहाँ पे बिस्किट्स का यूज़ किया है। हमने यहाँ पे बॉबन बिस्किट्स लिए हैं, जो बॉबन chocolate बिस्किट्स होते हैं उसका यूज़ करेंगे हम। तो मैंने यहाँ पे दो पैकेट्स बॉबन बिस्किट लिए हैं। तो इसमें करीब 24 के करीब बिस्किट्स होते हैं, एक में 12 होते हैं। तो दो पैकेट्स में 24 बिस्किट थे और इसकी मैंने क्रीम निकाल ली है। क्रीम का हम बाद में भी यूज़ कर सकते हैं। और ये मैंने बिस्किट्स को तोड़ के जार में डाल लिया है। इसको हमें अच्छे से ग्राइंड करना है, इसका फ़ाइन पाउडर हमें चाहिए। तो इसको मैंने ना ग्राइंड कर लिया था और उसके बाद इसका जो पाउडर है वो एक बाउल में मैंने निकाल लिया। तो अब हम इसमें डालेंगे चीनी। तो अगर आपको ज़्यादा मीठा नहीं पसंद है तो आप चीनी स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने वन बाय फोर कटोरी चीनी की डाली है और इसको अच्छे से छान लें। पिसी हुई चीनी का ही यूज़ करें इसमें। और फिर इसके बाद हम डालेंगे दूध। तो यहाँ पे मैंने अभी एक कप दूध लिया है, ये चाय वाला कप है तो एक कप दूध लिया है। अभी मैंने आधा दूध डाला है। तो हमें दूध है वो थोड़ा-थोड़ा करके ही डालना है ताकि ये बैटर पतला ना हो जाए, कंसिस्टेंसी इसकी परफेक्ट बने। तो इस तरीके से आपको इसको विस्कर की हेल्प से अच्छे से विस्क कर लेना है। फिर दूध डालना है इसमें थोड़ा सा और फिर इसको विस्क कर लेना है। तो यहाँ पे मेरा वन बाय फोर कप दूध जो था वो बच गया था। तो दो बिस्किट्स के पैकेट्स के लिए मेरा यहाँ पे थ्री बाय फोर कप दूध यूज़ हुआ है। तो अभी इसमें डालेंगे हम आधा चम्मच baking पाउडर। तो baking पाउडर डाल के आपको इसको मिला लेना है। इसको ज़्यादा फेंटना नहीं है, आपको जस्ट मिलाना ही है। और देखिए जो इसकी कंसिस्टेंसी है वो कुछ इस तरह की होनी चाहिए, रिबन फ्लोई कंसिस्टेंसी जैसे cake की बैटर की होती है वैसे ही हमें इसकी चाहिए। तो यहाँ पे मैंने डिस्पोजेबल कप्स ले लिए हैं और उसमें ये मैं half half cup batter add कर दूँगी क्योंकि ये फूलता है और फूल के ऊपर आ जाएगा। तो आपको इसको ज़्यादा, आपको इसको ज़्यादा नहीं भरना है, हाफ हाफ कप ही आपको इसको भरना होगा। तो यहाँ पे मैंने चारों कप्स यहाँ पे इसके मैंने भर दिए हैं।
तो इस तरीके से आपको भी इसको भर लेना है। चाहें तो इसमें चोको चिप्स डाल सकते हैं आप, बट मैंने अभी नहीं डाले हैं। तो अब मैंने यहाँ पे कुकर की लिड को खोल दिया है और इसमें मैं ये चारों कप्स जो है वो रख दूँगी। तो इसमें बहुत अच्छी हीट आ गई थी, तो अब मैं यहाँ पे चारों कप्स प्लेस कर दूँगी इसमें। तो फिर मैं इसको बंद कर दूँगी, कुकर की लिड को मैं बंद कर दूँगी और हम इसको पकने देंगे करीबन 20 मिनट के लिए। लो फ्लेम पे आप इसको 20 मिनट के बाद ही चेक करें, पहले ना चेक करें। तो 20 मिनट के बाद जब मैंने इसको खोल के चेक किया तो ये एकदम पक चुके थे, देखने में ही पता चल रहा था, बट फिर भी मैंने यहाँ पे टूथपिक की हेल्प से चेक किया तो देखिए टूथपिक एकदम क्लीन निकल के बाहर आया, तो मतलब ये बहुत ही अच्छे से पक चुके थे। और अब इसको हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। ठंडा होने के बाद मैंने यहाँ पे chocolate गनाश बनाया था और उससे मैं इसकी डेकोरेशन कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने टू डी नोज़ल का यूज़ किया है। तो देखिए कितना अच्छा डेकोरेशन हुआ है इसका, कितना परफेक्ट शेप ली है chocolate ने और बहुत ही tasty बने थे ये। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करके देखें। अगर आपको chocolate गनाश की recipe चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। और और cupcakes भी बनाए थे मैंने और उसमें मैंने तो ये मैंने जो क्रीम यूज़ की है इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहाँ पे आप चेक कर सकते हैं मैंने कौन सी क्रीम का यूज़ किया है। और दो कलर डाल के उसमें ये फ्लावर्स बनाए हैं। तो देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं। एक हमारा फ्लावर cupcake हो गए और एक और एक मैंने chocolate का बेस बना के उसके ऊपर बटर क्रीम की फ्रॉस्टिंग की है और ये बहुत ही ज़्यादा tasty बने थे, खाने में भी बहुत मज़ा आया इनको। तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए, आपको बहुत पसंद आने वाली है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट recipe के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।